नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं द अपना शो। द अपना शो की जो टीम है इस टाइम बेलथरा विधानसभा क्षेत्र में आ चुकी है और आपको बता दें कि ये वो गांव है जमुआ के नाम से। यहाँ के अभी वर्तमान विधायक धनंजय कनौजिया जी हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी से हैं। आपको दिखा दें कि ये देख सकते हैं, इसको कुल्हाड़ा बोला जाता है, क्योंकि हमारे गांव में भी पहले बचपन में हम लोग बहुत, जब ये गुड़ पकता था तो हम लोग साइड में खड़े हो जाते थे कि जब ये उतरेगा तो हम लोग खाएंगे, क्योंकि जब हम लोग बच्चे थे जब साइड में खड़े होते थे तो जिसका भी गुड़ गुड़ जब पकता था तो वो व्यक्ति लोग क्या करते थे कि लास्ट में देते थे। तो चलिए यहाँ पे कुछ लोग हैं, सर्वे में हम आ चुके हैं और इन लोगों से बात करेंगे कि अभी होने वाले 2022 के चुनाव में क्या रुझाव है और ये लोग किसको समर्थन करेंगे, क्योंकि अभी वर्तमान में देखा जाए तो योगी सरकार है। और ये भी आपको बता दें कि हो सकता है कि इस बार परिवर्तन की जो लहर है आ सकती है, क्योंकि अगर देखा जाए तो सपा और भारतीय जनता पार्टी के बीच में बहुत ज़्यादा उत्तर प्रदेश में मुकाबला देखने को मिलेगा। तो चलिए जमुआव में आए हुए हैं, यहाँ के पूर्व प्रधान जी हैं, चलिए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या माहौल चल रहा है अभी फ़िलहाल। अ, अगर देखा जाए तो अभी यहाँ के वर्तमान विधायक धनंजय कनौजिया जी हैं, तो क्या लगता है कि उन्होंने धरातल पर कुछ किया है या कुछ परिवर्तन होगा?
धरातल पर तो कुछ किए नहीं हैं। आप परिवर्तन इस बार ज़रूरी है।
ज़रूरी है।
हाँ।
अगर देखा जाए तो लोकप्रिय माने जाते हैं और अभी देख- आप कह रहे हैं कि परिवर्तन, क्या ऐसा हुआ कि आप परिवर्तन चाहते हैं?
देखिए युवा लोग जो हैं आज तक कोई भर्ती नहीं खुली जो भी जैसे रोज़गार का मुद्दा दूसरी बात जो परीक्षा हुई सारा रिजल्ट लीक होता गया।
जी। लीक होता है।
आखिर में क्यों लीक हुआ? जब सरकार करा रही है तो कैसे लीक होता है?
जी।
ये मुद्दा है रोज़गार नहीं है।
जी।
हमारे गांव के माननीय विधायक जी हैं धनंजय कनौजिया जी भाजपा से।
जी।
कोई विकास का वैसा मुद्दा नहीं किए हैं गांव हो या बाहर।
बाहर।
जो गांव में नहीं करेगा तो क्या बाहर करेगा ये बताइए आप।
अगर देखा जाए तो गांव में भी अभी तक कुछ नहीं किया है।
नहीं। यही तो कर के गांव में यही किए हैं देखिए रोड है। ये प्योर ब्लॉक है आधा टूटा है और ये कमीशन पे किए हैं कि क्या किए हैं समझ में नहीं आ रहा है। वो गांव का तो रोड है जो अपने गांव का नहीं विकास करेगा क्षेत्र का क्या विकास करेगा बताइए।
क्या विकास करेगा? क्या लगता है कि इस बार परिवर्तन हो जाएगा?
परिवर्तन एकदम होगा।
आप लोग किसको सपोर्ट कर रहे हैं?
हम लोग अखिलेश को करेंगे। युवा युवा है और युवा की सोच बहुत अधिक है। इसके बाद हर एक काम में इसके पहले सरकार थी तो युवा लोगों को बहुत मौका दिए भर्ती से लेकर मास्टरी से लेकर हर एक चीज़ में।
जी। जी।
विकास भी किए एक सौ एक सौ आठ एक सौ दो और सौ नंबर जो ये बदल कर माननीय योगी जी नंबर बदल दिए हैं सौ का एक सौ बारह कर दिए हैं।
बारह कर दिए हैं, लेकिन लगेगा तो वहीं।
तो हाँ हाँ लगेगा वही मान रहे हैं लेकिन नाम बदलने से नहीं ना होता है।
जी। नहीं होता है।
विकास कर कर देखिए विकास हो
करके देखिए तो कहीं नहीं कहीं ना कहीं इस बार लगता है कि परिवर्तन की लहर चल रही है और परिवर्तन होगा।
एकदम होगा हंड्रेड परसेंट परिवर्तन होगा।
चलिए यहाँ पे दादा हैं, उनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि उनकी राय क्या है।
दादा, होखे वाला 2022 का चुनाव नज़दीक हो गइल बा,
बस परिवर्तन है पर हम लोग परिवर्तन चाहते हैं बस।
परिवर्तन चाहते हैं तो अपने विधानसभा में भी चाहते हैं कि पूरा उत्तर प्रदेश में,
जी। पूरा उत्तर प्रदेश में हम लोग चाहते हैं।
तो किसको लाना चाहते हैं आप?
हम सपा सरकार को बुलाना है।
सपा सरकार को।
जी।
अच्छा, सपा सरकार की क्या खासियत है कि आप सपा सरकार को लाना चाहते हैं?
वो वो जब तक रहे तब तक रोज़गार दिए और महँगाई पर कवर किए।
जी, कवर किए।
हाँ और क्या।
तो बीजेपी की सरकार में महंगाई है,
हाँ महँगाई बहुत है।
सपा की सरकार में क्या महंगाई थी और भाजपा की सरकार में क्या महंगाई, क्या अंतर है, थोड़ा हमारे व्यूअर्स को बताइए।
सौ गुना अंतर है। हाँ मान लीजिए कि कड़ुआ तेल जैसे बिक रहा है दो सौ पाँच दस रुपया तीस रुपया और पहले था सत्तर रुपया अस्सी रुपया। अब उसमें आप जोड़ लीजिए कि कितना का अंतर पड़ रहा है।
बहुत का अंतर पड़ रहा है।
हैं?
चलिए, यहाँ पे कुछ युवा हैं, उनसे भी बात करेंगे, जानेंगे कि उनकी क्या राय है और वो लोग किसकी सरकार बनाना चाहते हैं। क्या नाम पड़ेगा?
जय गोविंद यादव।
आ, क्या लगता है कि इस बार परिवर्तन होगा?
बिल्कुल होगा परिवर्तन।
यहाँ के विधायक धनंजय कनौजिया जी हैं,
हैं विधायक भी हैं।
विधायक हैं, क्या काम वाम धरातल पर कुछ किए हैं कि नहीं?
अभी तो काम यहाँ पर नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा है।
अब अग, अगले गाँव में दिख रहा होगा तो होगा यहाँ तो नहीं दिख रहा है।
हाँ नहीं, तो क्या लगता है कि इस बार परिवर्तन की लहर चलेगी?
परिवर्तन इस बार समाजवादी पार्टी की।
यहाँ से मतलब समाजवादी पार्टी का ही मतलब विधायक निकलेगा इस बार।
देखिए समाजवादी का निकलना चाहिए समाजवादी की सरकार बनेगी।
जी, आपका नाम?
दीपक यादव।
अ, क्या लगता है इस बार कुछ बदलाव होगा?
बदलाव होगा।
अच्छा, एक बात बताइए, अभी भैया ने बताया कि युवाओं को अखिलेश यादव ने बहुत प्रेरणा दिया, बहुत सपोर्ट किया, क्या लगता है कि उन्होंने ऐसा किया?
बहुत किए हैं अखिलेश।
अखिलेश जी ने। चलिए ठीक है, अगर देखा जाए तो युवाओं के लिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं कि होने वाले 2022 के चुनाव में वो किसको सपोर्ट करें और क्या-क्या प्रेरणा आपके अंदर है जो आप दर्शाना चाहते हैं?
हंड्रेड परसेंट बन जाए अखिलेश का सरकार हमें उत्तर प्रदेश में पूरा।
अच्छा, एक और बात बताइए कि योगी जी की सरकार में और अखिलेश यादव जी की सरकार में क्या अंतर आपको दिखता है?
योगी की सरकार जो में उनके में पूरा जितना हर सामान है सब महँगा है।
महंगा है और अखिलेश यादव जी की सरकार में वो चीज़ें थोड़ी सस्ती थी, यही ना?
सस्ती हाँ।
अ, जैसे कि मैं बता दूं कि इस टाइम हम लोग जमुआव में हैं और जमुआव के युवाओं ने अ, कहा है कि अखिलेश यादव जी की सरकार में और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में महंगाई का बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है। इन लोगों का कहना ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में महंगाई चरम सीमा पे है। तो इन लोगों का कहना ये भी है कि आने वाले 2022 का चुनाव जो होगा सपा के लोग सपोर्ट करेंगे। अगर हमारे सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म पे ये वीडियो देख रहे हैं, जैसे कि फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।